Hello guys and welcome to my YouTube channel Indian truck and bus. तो हम आपके सामने गाड़ी लेकर आ चुके हैं। टाटा पैंतीस पच्चीस बारह टायर गाड़ी है और 2023 मॉडल गाड़ी है B S six phase two का ये मॉडल है। तो सबसे पहले मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, उसके बाद गाड़ी का रिव्यू शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले आप गाड़ी का डैशबोर्ड चेक कीजिएगा। अब टाटा ने अपनी शो भी चेंज कर दी और डैशबोर्ड चेंज कर दिया। ऐसा डैशबोर्ड पहले आपका गाड़ी आती थी उन्नीस सौ चौरानवे मॉडल चौबीस सोलह।
उस गाड़ी की जैसी यहाँ पर शो आ रही है। गाड़ी में बम्पर में हेडलाइट्स दी हैं। लेकिन हेडलाइट इंस्टॉलेशन के लिए प्लेस दी है। यहाँ पर नट खोल के लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर साइड इंडिकेटर्स आ जाते हैं। यहाँ पर टाटा की आ जाती है बैजिंग और पैंतीस पच्चीस गाड़ी का यहाँ पर मॉडल है। पैंतीस पच्चीस का मतलब पैंतीस टन टोटल GVW गाड़ी पास है और ढाई सौ हॉर्स पावर के साथ यहाँ पर गाड़ी में पावर आ रही है क्योंकि बड़ा हैवी इंजन टाटा ने दे दिया है। 6702 cc का बड़ा इंजन है, जिसके कारण 250 हॉर्स पावर ये गाड़ी प्रोड्यूस करती है और 950 न्यूटन मीटर की अच्छी टॉर्क। कम, टाटा Cummins का isbe technology के साथ 6.7 लीटर का यहाँ पर हैवी इंजन है इस गाड़ी में। और ये गाड़ी जो आप देख रहे हो बारह टायर गाड़ी है, Cowl फेस वाली गाड़ी है, सिग्ना कैबिन भी इसे मिल सकता है। इंटीरियर की बात कर तो यहाँ पर सिग्ना का स्टेयरिंग आ गया, क्योंकि इसकी आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है ये वाला। ये देखो साइड में हॉर्न दिया है इसमें और सेंटर में आपका टाटा का बड़ा लोगो है स्टेयरिंग के अंदर। यहाँ पर इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आ जाता है। जी नौ सौ पचास सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आ जाता है। रिवर्स आपका कनेक्टर साइड पीछे करके है इस गाड़ी में। तीन सौ पचहत्तर एम एम डाई क्लच आ जाता है, आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखो नीचे क्लच। उसके बाद यहाँ पर थ्री इकोनॉमी मोड आ जाते हैं।
इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ ही यहाँ पर आपको सेंटर में फ्यूज बॉक्स मिल जाते हैं गाड़ी के। काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिक हो गई है गाड़ी। देख लो अभी गाड़ी आई एजेंसी से, इतने में गाड़ी में प्रॉब्लम आ गई, इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ी है।
यहीं पर आपका वीडीसी ईडीसी आ गई, व्हीकल कंट्रोल यूनिट और इलेक्ट्रिकल कंट्रोल यूनिट दोनों यहाँ पर आ जाते हैं उसके।
ये वाला वेरिएंट Cowl चेसिस वाला वेरिएंट है। आप इस गाड़ी को 22 फीट, 24 फीट, 28 फीट, 32 फीट किसी भी वेरिएंट में ले सकते हैं। Two mode fuel economy switch, gear shift advisor और जो रेड वाले बटन आप लास्ट में देख रहे हो और ये ऊपर जो रेड बटन है, एक हजार्ड लैंप का है, एक हेल्प वाला बटन है इसमें से।
वैसे आपकी बारह टायरी गाड़ी 25 टन पेलोड पास करती है, लेकिन ये गाड़ी आपकी कैडबरी के अंदर चलनी है तो एसी कंटेनर तैयार होना है, इसलिए ये गाड़ी सिर्फ 20 से 21 टन ही पास कर पाएगी। यानी 32 फीट इसकी लंबाई है गाड़ी की कुल और अठारह सौ एम एम का व्हील बेस वाली गाड़ी है ये।
और एक और चीज़ बताता हूँ, जैसे ये चैसियाँ बाहर से आती है, ज़्यादातर गाड़ियाँ ये वाली जैसे वेस्ट बंगाल या पुणे से आई है तो चैसी ड्राइवर्स क्या करते हैं कि गाड़ी की चैसी ज़्यादा जम के चले, इसके लिए टायर्स की हवा कम कर देते हैं, जो कि टायरों के ऊपर काफ़ी बैड इम्पैक्ट डालती है। प्राइस रेंज की बात की जाए तो इकतालीस लाख पैंतालीस हज़ार से लेके पैंतालीस लाख पैंतालीस हज़ार तक इस गाड़ी का शोरूम प्राइस है, जो सिटी टू सिटी डिफर कर सकता है। बात करें वारंटी की तो छः साल और छः लाख किलोमीटर ड्राइव लाइन पर इसकी वारंटी है और उसके बाद तीन लाख तीन साल व्हीकल पर वारंटी है। और बाकी टायर्स की बात करें तो एट इंटू टू की एक्सल कॉन्फ़िगरेशन के अंदर ये गाड़ी आती है। ये वाला टायर इसका लिफ्ट एक्सल रहता है, जिसमें हैवी बलून दिए हैं। बलून भी आपको मैं चेक कराऊंगा। उसके बाद यहाँ पर डीजल टैंक्स वगैरह आ जाते हैं। तो सबसे पहले दो टैंकियाँ इसमें आती है। ये वाला तीन सौ पैंसठ लीटर का डीजल फ्यूल टैंक है आपका विद एंटी थेफ्ट टेक्नोलॉजी। उसके बाद यहाँ पर ही इसके साथ में ही पैंसठ लीटर का D E F S C R technology का टैंक आ जाता है, यूरिया टैंक बोलते हैं। और उसके बाद एंटी थेफ्ट टेक्नोलॉजी आती है तो चोरी की कमी हो जाती है, चोरी वगैरह का खतरा नहीं रहता। यहाँ पर आफ्टर एग्जॉस्ट ट्रीटमेंट सिस्टम आ जाता है, जो कि आपका पोल्यूशन वगैरह को, कार्बन को इस रास्ते से आपका बाहर निकालता है जब रीजनरेशन या आउटर रीजनरेशन होती है। उसके बाद यहाँ पर बड़ी बड़ी प्रेशर टैंकीज आ जाती है। ऊपर यहाँ पर एक्साइड की दो बैटरीज है जो 12-12 वोल्ट का करंट बनाती है, यानी कि 24 वोल्ट की यहाँ पर करंट पर कैपेसिटी है गाड़ी की।
क्योंकि सेकंड एक्सल में एयर सस्पेंशन बलून्स मिले हुए हैं जो कि गाड़ी के टायर्स को लिफ्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर तीसरा एक्सल जो आ जाता है,
इसको हम जिसको हम ड्राइव एक्सल भी बोलते हैं, क्योंकि गाड़ी यहाँ पर बारह चक्का गाड़ी है तो ये वाला टायर आपका लिफ्ट वाला रहता है, ये आपका ड्राइव एक्सल रहता है, ये डमी टायर रहता है जो सिर्फ वजन उठाने के लिए उपयोगी है बस। क्योंकि डमी एक्सल का रोल बस यही होता है कि वो गाड़ी की भार क्षमता बढ़ाता है। उसके बाद अगर हम लिफ्ट एक्सल की बात करें तो, तो इसमें ये पटे दिए हुए हैं, तो इससे गाड़ी का जो एक्सल है ज़्यादा नीचे नहीं जाता। जैसे कहीं पर ज़्यादा डाउन होता है तो वो लेवल में ही बना रहता है। उसके बाद रिवर्स में यहाँ पर सस्पेंशन की बात करें तो मल्टी लीफ स्प्रिंग्स यहाँ पीछे में मिलेंगे आपको सभी टायरों में।
फ्रंट में आपको यहाँ पर पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग्स आपको देखने को मिल जाएंगे।
और कंडक्टर साइड ही सबसे पीछे यहाँ पर आपको जैक सिस्टम के साथ आपको स्पेयर व्हील मिल जाता है, जो कि काफ़ी आसानी रहती है क्योंकि बॉडी भी लग जाएगी। उसके बाद भी काफ़ी आसानी से यहाँ पर टायर को निकाला जा सकता है और दूसरे स्पेयर व्हील को चढ़ाया जा सकता है।
पीछे में यहाँ पर आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और रिवर्स पार्किंग बजर भी मिलता है। ये देख सकते हो आप रिवर्स पार्किंग सेंसर, ये जो आप देख रहे हो कैमरे टाइप का। उसके बाद यहाँ पर एलईडी टेल लैंप्स आ जाते हैं गाड़ी में, जो कि रिवर्स का, क्योंकि काफ़ी सुंदरता को गाड़ी की बढ़ा देते हैं और ज़्यादा। और आप अगर चैसिस की बात की जाए तो लैडर टाइप चैसिस दी गई हैं। चैसी फ्रेम है जो बोल्टेड और रिप्टेड चैसी फ्रेम है गाड़ी का। गाड़ी की चैसिस की जो हाइट है वो दो सौ पचासी एम एम की है। फ्लैग लेंथ की बात करें तो जो ये देख रहे हो आप पचासी एम एम की यहाँ पर फ्लैग लेंथ मिल जाती है।
और साढ़े आठ एम एम की यहाँ पर चैसिस की थिकनेस मिल जाती है आपको इस गाड़ी के साथ। और बारह से तेरह यहाँ पर क्रॉस मेंबर्स बीच में चैसिस के डले हैं। लाइट, हैवी और मीडियम लोड वाले यहाँ पर आपको इकोनॉमी स्विचेस मिल जाते हैं। RPM meter, temperature meter, fuel meter, digital instrument cluster मिलेगा आपको। और पाँच इंच पाँच की डिजिटल डिस्प्ले आपको मिलेगी साथ में, जो कि प्रेशर बार और डीएफ की और फॉल्ट की जानकारी देगी। Titanium white colour show paint आ रहा है इस गाड़ी में। दो सौ अड़तालीस एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस और दो सौ पचानवे बटे नाइनटीन और ट्वेंटी के यहाँ पर टायर आ रहे हैं। आपको ऑप्शन दोनों मिल जाते हैं, ट्यूबलेस टायर भी आप ले सकते हो और सिंपल टायर भी आप ले सकते हो। प्लेन एरिया में इसकी माइलेज की बात करें तो साढ़े तीन से साढ़े चार किलोमीटर पर लीटर की एवरेज ये गाड़ी आपको देने वाली है। तो अगर आप ये Cowl varient लेते हो तो इसके अंदर आपको ब्लोअर का और एसी का ऑप्शनल रहते हैं, लेकिन अगर आप सिग्ना कैबिन लेते हो तो उसके अंदर एसी आपको मिलेगा ही मिलेगा। व्हील बेस की बात करें तो पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच एम एम, पाँच हज़ार दो सौ पाँच एम एम, पाँच हज़ार नौ सौ पाँच एम एम और जो ये वाला है, ये वाले व्हील बेस आपको मिलते हैं। तो कई सारे व्हील बेस गाड़ी दे रही है, इसी कारण गाड़ी जो भार क्षमता के हिसाब से मतलब अलग अलग व्हील बेस होते हैं तो गाड़ी उसी हिसाब से टायर उठाती है। अगर मान लो आप अट्ठाईस फुट वाली गाड़ी है, यानी अट्ठाईस फीट वाली व्हील बेस वाली गाड़ी है और आप उसके अंदर बत्तीस फीट का बॉडी तैयार करवाते हो तो गाड़ी टायर खाने वाली है आपकी। तो यहाँ चार ऑप्शंस आपको व्हील बेस के टाटा प्रोवाइड करवाता है, जिसके कारण आप अपनी एप्लीकेशंस के हिसाब से अपनी गाड़ी तैयार करवा सकते हो। टायर की प्रॉब्लम कम हो जाती है, क्योंकि टायर की कंजप्शन काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है इससे। जैसे अब ये गाड़ी है तो कैडबरी की यहाँ पर चॉकलेट्स को ये लोड करने वाली है, क्योंकि कैडबरी के अंदर यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट पर ये गाड़ी लगी है। तो बत्तीस फीट एसी वाला कंटेनर तैयार होने वाला है गाड़ी। उसके बाद सर्विसिंग की बात करें तो इंजन की अस्सी हज़ार किलोमीटर पर, गियर बॉक्स की 160 किलोमीटर पर, रियर एक्सल और हब ग्रीसिंग भी एक सौ साठ हज़ार किलोमीटर पर आपका सर्विसिंग होने वाली है। पहले जो टाटा पैंतीस अठारह या टाटा इकतीस अठारह या आपका टाटा पैंतीस इक्कीस जो भी गाड़ियाँ आ रही थी उनके अंदर आपका पावर काफ़ी कम रहती थी गाड़ियों की, क्योंकि पैंतीस इक्कीस में आपका दो सौ दस हॉर्स पावर की पावर रहती थी और पैंतीस अठारह में आपकी एक सौ अस्सी हॉर्स पावर की पावर रहती थी। लेकिन इसके अंदर आपको यहाँ पर टाटा ने 250 हॉर्स पावर की पावर दे दी है। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पावर बढ़ गई है गाड़ी की। चौदह टायरी में जो पावर आती है वो पावर यहाँ पर जनरेट कर रहा है ये इंजन। अगर आप सोच रहे हो कोई हैवी गाड़ी लेने के लिए, कहीं आपको नया बिजनेस आपको करना है गाड़ियों का, तो आप ये गाड़ी आँख बंद करके ले सकते हो, क्योंकि टाटा में कभी इसका रिस्क नहीं रहता कि गाड़ी ख़राब निकल जाएगी या कोई दिक्कत आएगी। यहाँ आपको सीट बेल्ट का ऑप्शन दिया है। उसके बाद आप चैसी द्वारा देख लो एक बार, थोड़ी ज़्यादा ही ऊंची यहाँ पर डैशबोर्ड हो गया है। दूसरी छः चक्कियाँ खड़ी हैं यहाँ पर, उससे देखो कितनी ज़्यादा हाइट चल गई है इस गाड़ी की। यानी टाटा ने हर एक गाड़ी में यही वाला घोड़े वाला कैबिन देने लग गई है, क्योंकि अगर देखा जाए तो छः चक्की भी आ रही है, जो चाहे छोटी सी गाड़ी होती है वह बीस फीट, वो भी इतनी ऊंची हो गई है। अब ये देख सकते हो, आप हाइट नाप सकते हो इसका डैशबोर्ड कहाँ है और बारह चक्की का हमारी का कितना
ऊँचा डैशबोर्ड हो चुका है अब। दिक्कत ये आ गई थी, गाड़ी अभी बॉडी लगने के लिए आई थी, जब एक बार इसको पार्क करके बंद किया गया, उसके बाद ये गाड़ा गाड़ी दोबारा स्टार्ट नहीं हुई, या फ्यूज उड़ गया, क्या दिक्कत आ गई। बाकी देख के यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिक हो गई है गाड़ी, तभी इसमें दिक्कत आई है। तो वीडियो के अंत में एक ही गुजारिश है, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं आपको एक और वीडियो के साथ, till then take care, bye bye.